ये लग रहा है कि जैसे कि उन लोग पैसे वाले हैं तो हम गरीबों के पास कोई नयाय के लिए कोई वो नहीं है आखरी सांस तक मैंने बार बर का है मैं आखरी सांस तक अगर मुझे नहीं नयाय मिला तो मैं मुख्यमंत्री के आवास के बाहर भी जाने के लिए तैयार हूँ और मैं उनी के सामने अपने आपको आतमदा कर लो उस दोरान वो डिपरेस में क्यो नहीं किसी बस के आगे ट्रक के आगे क्यो नहीं कूदी जो पाकिस्तान से आ गई हैं उनके लिए मीडिया भी खाली है बड़ी मीडिया भी खाली है और और नेता लोग भी खाली हैं, बच्ची गिरती है, उसका सर नहीं फुटता है, उसके चेहरे पे कहीं चोट नहीं आती है, और वो तीन मंजिले सकूद गई, समाज ऐसा है कि घूम फिर सिर्फ बच्चीयों को ही दोस्ट देना है, अगर वो मर गई, तब भी, कपड़े अगर चोटे पढ़ रहे हैं, तब भी, अगर वो पढ़ाई में अवाल नहीं है, तब भी, मैं प्रसासन से ये चीज़ सवाल कहर रही हूँ, कि बिना मेरे परमिसन के जाच कैसे हुई, उस मोबाइल का उसमें क्या मुद्दा था, सिर्फ मिलने का मुद्दा था, तो आपने उसम दिन के अंदर रिहा हो जाते हैं, हम बात कर रहे हैं आजमगर की श्रया की, कहा गया कि इस बच्ची ने स्कूल के बिल्डिन के तीसरे फ्लोर से कूद कर अपनी जान दे दी, लेकिन इतनी उचाई से कूदने के बाद भी नहीं उसका सर फूटता है और नहीं उसके चेहरे पे कोई निशान आते हैं, श्रया के माता-पिता दर-दर इंसाफ के लिए भटक रहे हैं, इस पूरे मामले में प्रिंसिपल सोनम मिश्रा और क्लास टीचर अभिशेक राय की गिरफतारी तो होती है, लेकिन दस दिन के अंदर वो छूट जाते हैं, वो कौन लोग हैं जो इ लेकिन उनकी गुहार सुनने वाला कोई नहीं है, श्रया की मा का कहना है कि ना प्रशासन और ना ही सरकार, कोई भी उन्हें सपोर्ट नहीं कर रहा, कोई भी उनका साथ नहीं दे रहा, क्योंकि श्रया के माता-पिता इन बड़े-बड़े माफियां से टकराने में सक्षम न नहीं हुई है श्रया की माने तो यहां तक अलाम कर दिया है कि अगर सीम योगी आदित्य नात उनका साथ नहीं देते उनकी बच्ची को इंसाफ दिलाने में उनकी मदद नहीं करते तो वो उनके आवास के बाहर जाकर आत्म दाह कर लेंगी आईए आपको सुनाते हैं और क्या सच्चाई है उसको छिपाया जा रहा है अभी वो गिर्ती है ना उसका सर खुलता है ना उसके चेहरे पे चोट आती है लेकिन बार बार ये कहा जा रहा है कि अगर ये चीज है तो पूरा जिस तरीके से एक crime scene होता है उसको फिर से मतलब साच को फिर से दोबारा जो है कि डेमू की तुरू फिर से उसको वो किया जाए सर्च किया जाए कि क्या बच्ची कोई गिरती है उसके चेरे पर चस्मे लगे थे जो खाली लोगों ने कहां नहीं बता दी कि बच्च कि टुकडे तक नहीं मुझे मिले जस्मे गया कहां चसमा किया हावा में उड़ गया या उससे बच्ची मेरी साथ लेके चली गई कहां गया चस्मा न उसकी कान की बाली का पता है ना कि ना की कील पता मतलब हर चीज को आप इदम घोट के पी जा रहे है पूरी सुरु से प् अदर में वो डिप्रेस में कूँ नहीं किसी बस के आगे ट्रक के आगे क्यों नहीं कूदी क्यों को उसने चुना वो भी लंच के बाद चुना लंच तक अस्त रही थी दम खेल रही थी मुझे इसका जवाब प्रसासन हो चाहे कोई भी मुझे जवाब चहिए देखिए सर बत बच्चियां बताई भी लेकिन अब सामने नहीं आएंगी क्योंकि बच्चियों को भी कहीं नहीं डर है मेरी भी बच्ची रहती तो सायद भाई वह भी डरती क्योंकि समाज ऐसा है कि घूम फिर सिर्फ बच्चियों को ही दोस्ट देना है अगर वो मर गई तब भी कपड़े अगर चोटे पढ़ रहा है तब भी अगर वो पढ़ाई में अवल नहीं है तब भी सिर्फ बच्ची को ही दोस्ट देना ये मान लिया है समाज ने मान लिया कि एक बच्ची आगे नहीं बढ़नी चाहिए कोई नहीं आए यही तो मुझे आश्चर है कि अभी एक छोटी सी स मर गई उसके लिए किसी के पास समय नहीं है मैं प्रसासन से यह चीज सवाल कह रही हूं कि बिना मेरे परमिसन के जांच कैसे हुई उस मोबाइल का उसमें क्या मुद्दा था सिर्फ मिलने का मुद्दा था तो आपने उसमें कॉल डिटेल क्यों निकलवाई वाई अगर एक परिक्रिया आप इस्तमाल करिए उस पर भरोसा करें क्यों बरोसा करें निर्भया की मा की तरह दस साल इंतजार करें नहीं है मेरे पास इतना सब्र नहीं इंतजार कर सकते हम क्योंकि हमारे पास और भी एक बच्चा है वो भी डैरा सहमा है कहां लेके जाए उसको आखरी सां मेरे जो नयाय प्रक्रिया है वो बहुत धीमी चल रही है मुझे पता नहीं क्यों मुझे डर सा लग रहा है कहीं ऐसा तो नहीं कि सब कुछ उलट पलट हो गया है फिर मेरे लिपक्ष में नयाय आएगा भी कि नहीं आएगा क्या वरोजा एक माता पिता ने अपनी बच्ची खो दी है लेकिन उनका साथ देने वाला उनको इनसाफ दिलाने वाला कोई नहीं है श्रयाकी मा ने बड़े-बड़े मीडिया चैनलों पर भी आरोप लगाया है कि इन मीडिया चैनल्स के लिए पाकिस्तान से याई सीमा हैदर और हिंदुस माता पिता ने अपनी बच्ची तो खो ही दी लेकिन अब उसे जो इनसाफ दिलाने की कोशिश कर रहे है उसमें भी उनका साथ देने वाला कोई नहीं है अब इस पूरे खबर में सरकार और प्रशासन क्या करती है कैसे कारेवाई करती है और आखिर कब तक श्रिया को इनसाफ मिलेगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा तब तक के लिए आप देखते रहे हैं देशवा न्यूज सिर्फ खबर दिखाना देशवा न्यूज का मकसद नहीं देशवा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए देशवा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दवाना न भूलें